सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथे बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहेगा आपका दिन, सुरुवात करते हैं आज के सुव विचार सी आदत थे रिस्तों में दूश शक्कर की तरहा गूल जाने की, याद ही न रहा की, जमाना तो शुगर फ्री हो गया है, धैरे ही है जो एक सफल और असफल वैक्ती में फर्क बताता है, अच्छे बात करने के आदत अपने आप बन जाती है, मन में विचारों के हलचर रहेगी फिर जिन्दगी कहां संतु लित रहेगी आज का भी जीत महुरत, अर्था दिन का सबसे सुपसम में, दोपहर वारा बचकर साथ मिलट से बारा बचकर चुवन मिलट तक रहेगा, आज चंद्रमा करक राशी पर रातरी नौ बचकर तीस मिलट तक रहेगी, इसके उपरां शीह राशी पर संशार करेगी, और आज में सोचने का मौका देखी, आपने पिछले समय में कई मौके का काफी कठोर ढंक से अपनी रतिक्रिया दी है, लेकिन अब अब मांशिक रूप से काफी शान इस थिती में है, सुलह करने और सम्मन, शुधानी के लिए बहुत अच्छा समय है, खुसी पाने का सबसे अच्छ इतना करने दी, किसे नए प्रसिक्षन के लिए साइन अप करें या एक नए कोशल सीखें, इसे आपको एक दिल्चस्प मौका मिलेगा, सक्षात करवार्थालाब और चर्चाओं के लिए आज के दिन उप्युकते हैं, क्योंकि सभी आपकी विचारों की प्रसंसा करेंगी, सारवजनिक रूप से आप अपने काम की, स्युक्रिती के कारण लोकुप्रीता प्राप्त कर शक्ती हैं, अपने लक्ष पर ध्यान दे, विजए आपको ही मिलेगी, सफलता आपके दुष्टी कोड़ पर निर्भर करती है, इसलिए चीजों को शकरात्मक रूप से देखें, अज परवारित तथा व्यक्ति गत, गतिवीध्यों को विवस्थित करने में व्यतित होगा, आपका सिध्धान्थ वादी तथा व्यापक दुष्टी कोड़ समाच में आपकी छवी को और अधीक निखारीगा, कोई रुका हुआ या अटका हुआ पैसा मिलने के उचे संभ अपने समश्या को सुलजानी का सही मार करना मिलने से चिंता और विचयनी रहेगी, खुद को प्रेरिक बनाए रखें और सतरकता बनाए रखें, काम की जगा थोड़ा बदलाव करने के आवशकता होगी, ए रिलेसंसीप में बढ़ती हुई नराज की पार्टनर के लिए चि इक्सिडेंट होनी की शंभावना भी बन रही है, पर वारिक तथा समाची कतिवीधियों में उचित विवस्था, रखने में आपका विशेश योगदार हीगा, आपका शकरात्मक और उदार, नजरिया आपके रिस्ते को मजबूत करेगा, कुछ नीजी समश्याओं के चलत परियों को भी कुछ अधिकार देना उचित होगा, कुछ रासनिति के समाजिक संबंधों में आपको लाब होनी की उमीद है, इसलिए अपने संपर्कों को मजबूत करेगा, आपकी सफलता और सेवस से बड़े बुजूर्ग संपन्न होंगी, इस वज़े से पुरानी नकरा आत्मक बातों को वर्तमान पर हाविना होनी दि, समश्य भी वर्तमान में उत्पन हो शकती है, छात्रों को अपने परिच्छा के संबंध में अनुकुल परणाम नहीं मिलने से थोड़ी परशानी हो सकती है, जीवन साथी का सहीयोग आपका मनुबल और आत्म में श्वास ब आईगा, मौजूदा हलात बहुत अनुकुल नहीं है, इसलिए धैरे बनाए रखें, संतान से जुड़ी उम्मीदें, पूरी ना होने से मन मायूस रह सकता है, नेजी कारियों के चलते आप वेवेशाय पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाएंगे, परवारिक जीवन सुखी ह शुखता है, शौधानिया, खर्चे करते समय बचट का भी ध्यान शिरूर रखें, किसी पूरान, किसी परवारिक सदर्श के वेवाहिक जीवन में चल रही, पर शानियों को लेका चिंता रह सकती है, पर अन्तु इस समय धैरे और वीवेक द्वारा समश्या को सुलशाएं, बात करते हैं लव लाइफ की, आप में से जो अकेले हैं वे अपने समश्या की शुरूरात करनी की योशना बना रही हैं, जो पहले से ही किसी के साथ समर्पि समन में बन चुकी है, वे अपने रिस्ते का खोया हुआ रोमैस वापस पानी की कोसिस करेंगे, सभी चुनोतियों भी आपकी तारिफ करेंगे अपने परिवार के साथ साथी के परिवार के परशानियों को भी नजर अंदाश ना करें अगर शिंगल है तो मिंगल होने के लिए तैयार हो जाएं अपने दोस्ती को मजबूत बनानी के लिए अब आप अधिक मेहनत करेंगी आज अप रिस्ते को अपने आत्म विश्वास को कमना होने दे आपका साथ ही स्वयम आपकी और आईगा बात करते है करियर की आज आपको कुछ बड़े निर्णे लेने हैं जिसमें कुछ समश्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है नई नीतिया बनाएं वह पुरानी नीतियों में सुधार करें अज भागे आपके साथ है बढ़ जयूरत है तो आपकी पहल की अधिक जनकारी और ग्यान के लिए ऑनलाइन भी मदद ली जा सकती है किसी साक्षात का रवारता लाप या शर्चे के लिए यह समय आपके लिए शुब है सतर करें है आज कोई भी चीज आपको सफल होने से न निर्भर करता है चीजों को शकरात्मक रूप से देखे क्योंकि आपके दिन का अंत बहतरीन है रवये पर ही जीवन की हार जीत निर्भर करती है यह आपके लिए एक महान दिन है आप दुश्रों को अपने विचारों और और धर्णाओं को पेश करने के लिए इस औसर का भ इसे लिए श्रौधान रहे क्योंकि हो सकता है इस थीत्या उस अनुपात में आपका साथ ना दी विश्नेस में कामकाच का बुझ बना रहेगा और अन्तों आप अपने सूझ-बुझ और समसदारी से समधान भी निकाल लेंगे आप कारे छेत्र में कुछ बड़े फैसले ल नहीं होगा बचने का कोई भी विकल्प नहीं होगा इसलिए आपको पहले से ही सौधान होकर रहना होगा इसके लिए एक काम आप यह कर शक्ते हैं कि अपने खाने की योशना इस प्रकार की रखीं किसे आपकी रोग प्रतिरोगधक छमता बढ़ी और आप संक्रमडों से ब ना कर खिले शुब रहीगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमें से सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रही आपका दे शुब हूँ